हेलो बच्चों Vlookup के पार्ट 11 में आपका स्वागत है। अब पार्ट 10 तक हमने अलग अलग टाइप का Vlookup सीखा। अब Vlookup के पार्ट 11 में मैं एक क्वेश्चन लेके आया हूँ। सबसे पहले हम डेटा को थोड़ा समझ लेते हैं और क्वेश्चन को समझ लेते हैं करना क्या क्वेश्चन में। आप देख सकते हो यहाँ मुझे प्रोडक्ट कोड दे रखी है, ब्रांच दे रखी है, प्रोडक्ट आईडी दे रखी है, प्राइस दे रखा है। अब जो ये प्रोडक्ट कोड है आप देख सकते हो बहुत सारे प्रोडक्ट कोड दे रखी है। अब मुझे एक्चुअल प्रोडक्ट ये दे रखा है, इस प्रोडक्ट के हिसाब से ब्रांच, प्रोडक्ट आईडी और प्राइस निकालना है मेरे को। और देखो अलग अलग, जैसे मेरा प्रोडक्ट कोड कहाँ पे है, ये यहाँ पे है। और देखो 18 वाला प्रोडक्ट मेरा कहाँ पे है, ये स्टार्टिंग में नहीं है, बाद में है, ठीक है। मतलब यहाँ अलग अलग प्रोडक्ट कोड दे रखी है, मुझे इन्हीं प्रोडक्ट कोड का ये ब्रांच, ब्रांच आईडी और, और प्रोडक्ट आईडी और प्राइस चाहिए मेरे को, ठीक है। अब इसको कैसे करेंगे, इसमें दो तीन फॉर्मूला का यूज होगा, तो कैसे करते हैं देखते हैं, आ जाओ। सबसे पहले मैं क्या करूंगा, यहाँ एक find का फॉर्मूला निकालूंगा। मैं लिखूंगा इक्वल्स टू find, ठीक है। मैंने find फॉर्मूला को ऑलरेडी आपको समझा रखा है। अब find किसका करना है, find टेक्स्ट करना, मुझे इसको find करना है, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, इसको साथ साथ मैं इसको लॉक कर दूंगा, फिर बाद में दिक्कत होती है। मैं इसको लॉक कर रहा हूँ, ठीक है। ये मेरा रो कॉलम लॉक हो गया। बट मैं क्या करूंगा, मुझे सिर्फ एफ कॉलम को लॉक करना है। मैंने तीन बार प्रेस किया एफ फोर को, मैंने क्या किया, सिर्फ एफ वाले कॉलम को लॉक कर दिया, रो को लॉक नहीं किया। क्यों? क्योंकि मुझे वर्टिकल ट्रैक करना है। हर, हर डिटेल, हर, अ, प्रोडक्ट आईडी के लिए, जो प्रोडक्ट कोड के लिए मेरा एफ कॉलम कॉमन रहेगा। तो मैंने क्या किया, मैंने सिर्फ एफ कॉलम को लॉक किया, बाकी रोज को अनलॉक किया, ठीक है। मैंने तीन बार प्रेस किया था, देखो दोबारा दिखाता हूँ। अगर मैं नॉर्मली एफ फोर करता हूँ, रो कॉलम दोनों लॉक हो गए, दोबारा प्रेस किया, ये मेरा रो लॉक हो गया, ये मेरा कॉलम लॉक हो गया। और बेसिकली मुझे कॉलम ही लॉक करना है क्योंकि मुझे इसको वर्टिकल ट्रैक करना है। कोमा, अब ये टेक्स्ट find करना है, किसमें से करना है, मुझे इसमें से find करना है। इसको भी एफ फोर से हम इसमें भी क्या वर्टिकल ट्रैक करेंगे तो इसमें भी कॉलम को लॉक कर देंगे। एक बार प्रेस किया, दो बार प्रेस किया, रो, ये मेरा कॉलम लॉक हो गया, ठीक है। कॉमा, अब मुझे, मैंने प्रेस किया वन। अब वन क्यों किया, मुझे आ, फर्स्ट प्लेस वाला मुझे टेक्स्ट चाहिए जो मुझे find करके देगा। और मैंने ब्रैकेट को बंद कर दिया और एंटर मार दिया। इसने मुझे इसकी पोजीशन दे दी वन। और मैं जैसे इसको नीचे ड्रैग कर देता हूँ, मुझे इसकी देखो जैसे मेरा ये है, मेरा फर्स्ट पोजीशन पे ये सिक्स पोजीशन दिखा रहा है। आप देख सकते हो जो मेरा ये कोड है, ये मेरा वन फाइव टू थ्री तीन प्लेस, फोर्थ प्लेस पे ये हो गया और फिफ्थ प्लेस प्लेस हो गया, वन मेरा सिक्स प्लेस पे है। ऐसे आप ये देखो, मेरा ये फोर्थ प्लेस पे एट फाइव, ये कोमा थ्री प्लेस पे, स्पेस चौथे प्लेस पे वन मेरा फोर्थ प्लेस पे। ऐसे मुझे सारी प्लेसेस बता दी। मतलब find फॉर्मूला बेसिकली क्या कर रहा है, मुझे कोई ना कोई नंबर दे रहा है, ठीक है। मैंने find से क्या कोई ना कोई नंबर ले लिया। अब सपोज को जैसे मैं यहाँ से कुछ डिलीट कर देता हूँ, जैसे मैंने यहाँ से ए डिलीट कर दिया और मैं यहाँ से अब मैच नहीं हो रहा, तो उसने मुझे क्या बता दिया, मेरे को एरर शो कर दी, ठीक है। तो मैंने क्या किया, मैंने इसको कंट्रोल जेड कर देता हूँ, मतलब ये मुझे इसमें से find करके दे रहा है, कहने का मतलब, और कोई ना कोई नंबर find करके दे रहा है मुझे। अब उसके बाद मैंने क्या किया, यहां मैं लगाऊंगा इफ का फॉर्मूला। इससे आगे मैंने कहा if, bracket को ऑन किया, और एंड में आके मैंने क्या किया, ये नंबर है जीरो से बड़ा, मतलब ये मुझे फाइंड फॉर्मूला मुझे कुछ ना कुछ फाइंड क्या कहते हैं नंबर्स को, और वो नंबर मेरा जीरो से बड़ा है, मैंने कंडीशन चेक कर दी, अगर ये नंबर बड़ा है जीरो से तो मुझे कॉमा करके क्या प्रिंट करा देगा, वैल्यू ट्रू में मुझे यही नंबर प्रिंट करा के दे देगा। ठीक है, इसको भी लॉक कर लेते हैं, इसमें मेरा कॉल, कॉलम लॉक होगा, मैंने कॉलम को लॉक कर दिया। ठीक है, बाद में मुझे फिर दिक्कत नहीं होगी। फिर अगर ये ट्रू में क्या आ गया, मतलब अगर ये जो वैल्यू मेरी आएगी जीरो से बड़ी होगी तो मुझे क्या करेगा, ए टू, मतलब यही वाला मुझे आ, सेल यही वाली वैल्यू दे देगा, नहीं तो मुझे ब्लैंक प्रिंट करा देगा। ठीक है, और मैंने ब्रैकेट को बंद कर दिया और एंटर मार दिया। आप देख सकते हो इसने मुझे वही वैल्यू प्रिंट करा दी और इसको ड्रैग कर दिया। देखो सारी मुझे वही वैल्यू को प्रिंट कर, क्योंकि सारी वैल्यू मेरी जीरो से बड़ी थी। I hope इसका आपको इतना समझ में आया होगा। अब उसके बाद मैं क्या करने वाला हूं, अब मैं क्या करूं, इसी पूरी वैल्यू को मैं पूरा लुकअप वैल्यू समझने वाला हूं। इससे पहले मैं क्या लगा, मतलब ये पूरा जो है इसको मैं लुकअप वैल्यू समझ लूंगा। कैसे, मैं आगे लगा दूंगा Vlookup. अब ये क्या, इसको मैं क्या ले रहा हूं, इस पूरे को क्या ले रहा हूं, मैं लुकअप वैल्यू ले रहा हूं। ठीक है, कॉमा, अब टेबल क्या है मेरी, ये मेरी पूरी टेबल रहेगी। मैंने टेबल को सिलेक्ट कर लिया कर लिया और F4 से लॉक कर लिया। ठीक है, साथ साथ लॉक करूं, बाद में दिक्कत होती है फिर। कॉमा, अब मैं यहाँ पे मेरा कॉलम कौन सा है, कॉलम नंबर टू है। ठीक है, फिर प्रोडक्ट आईडी मेरा कॉलम थ्री है, प्राइस मेरा, फिर मुझे बार बार कॉलम नंबर चेंज करना पड़ेगा, तो इसलिए मैं यहाँ कॉलम का फॉर्मूला यूज कर रहा हूँ। ठीक है, मैंने कॉलम का फॉर्मूला यूज किया। मैं कौन से कॉलम पे फॉर्मूला लगा रहा हूँ, ये one two three four five six seven, column number seven पे ये कॉलम मुझे क्या आंसर देगा, कॉलम नंबर सेवन निकाल के देगा आंसर। अब मुझे चाहिए कौन सा कॉलम, मुझे ब्रांच मेरा किस पे, कॉलम नंबर टू पे है, तो मैं सेवन में से माइनस कर दूंगा फाइव, तो मेरा ये इसका लुकअप कॉलम इंडेक्स नंबर मेरा ऑटोमेटिकली टू आ जाएगा। कॉमा जीरो कर दिया एग्जैक्ट मैच के लिए, और मैंने ब्रैकेट को बंद कर दिया और मैंने इसके बाद एंटर मार दिया। आप देख सकते हो इसने मुझे दिल्ली निकाल के दे दिया और मैंने यहाँ से इसको ड्रैग कर दिया, तो मेरे सारे ब्रांच निकाल के दे दिए। अब बाई चांस मैं किसी में इसको कोई डिलीट करता हूँ, सपोज करो मैं कोई भी हटाता हूँ यहाँ से, और तो मेरे को क्या कर देगा, एरर शो कर देगा। अब इस एरर को कैसे रिमूव करेंगे, मैंने आपको बताया था, ये एरर हम Vlookup से रिमूव करेंगे। कैसे, मैं आपको वो भी दिखाता हूँ। अब उसके बाद मैंने क्या कंट्रोल जेड कर दिया, ये मेरा आप देख सकते हो, ये जो मेरा आंसर आया है, जो ये लुकअप वैल्यू है, मैं आपको सिलेक्ट करके दिखाता हूँ। ये यहाँ से सिलेक्ट होगी और मैंने इसमें क्या कर दिया, एफ नाइन प्रेस किया। देखो ये मेरी क्या आ गई, पूरी लुकअप वैल्यू की, जो मैंने वापस वो वैल्यू निकाल के दिखाई थी इफ फॉर्मूले से, फाइंड और इफ से, तो इसको मैंने क्या मान लिया, पूरा लुकअप वैल्यू मान लिया। Lookup value, table array, column का फॉर्म, कॉलम का फॉर्मूला लगाया कॉलम नंबर निकालने के लिए, और मैंने जीरो प्रेस किया एग्जैक्ट मैच के लिए, कंट्रोल जेड कर दिया और एंटर मार दिया। अब इसको मैं यहाँ से ड्रैग कर देता हूँ, तो देख सकते हो मेरी सारी वैल्यू की, और नीचे भी मैंने इसको ड्रैग कर दिया।
ठीक है, सारी मेरी वैल्यू शो हो गई, पूरा ड्रैग नहीं हुआ, यहाँ तक कर दिया। ठीक है, अगर बाएं चांस अब मैं वैल्यू को चेंज करता हूँ, जैसे यहाँ से चेंज कर दी या कम कर दी तो उसने क्या शो कर दी, मैसेज शो कर दिया। तो इसके लिए मैं क्या लगाऊंगा यहाँ आगे, if error, मैंने लगाया if error. ठीक है, अब लास्ट में मैंने क्या कर दिया, if error कहाँ पे, लास्ट में आया मैं, कॉमा, तो यहाँ क्या कर दिया, मतलब वो वैल्यू मिल गई तो ठीक है, नहीं तो क्या है ये मैं ये इनवैलिड प्रोडक्ट आईडी है, आप यहाँ लिख दो इनवैलिड आईडी लिख दो, नॉर्मली लिख दो आप, कोई बात नहीं, इनवैलिड आईडी। ठीक है, ब्लैंक भी प्रिंट करा सकता हूँ, पर मैंने दे दिया, अगर आईडी कोई प्रोडक्ट कोड मिलेगा तो शो करेगा, नहीं तो मुझे क्या बोल देगा, इनवैलिड आईडी। एंटर मार दिया और इसको मैं यहाँ से ड्रैग कर लेता हूँ। ठीक है, और यहाँ से ऐसे भी ड्रैग कर लेता हूँ। आप देख सकते हो उसने मुझे वहाँ शो कर दिया। अब यहाँ से कोई भी नंबर मिलता है हटाता हूँ, सपोज करो ये हटाता हूँ तो बता देगा। आप देखो ये वाला कोड मेरे को इसके अंदर नहीं मिला, एंटर मारा तो उसने मुझे बता दी इनवैलिड आईडी, पूरी उसने मुझे इनवैलिड, क्योंकि ये प्रोडक्ट कोड है इसमें मैच नहीं हो रहा, इसने इसको if error कर, तो मैंने इसको दे दिया मैसेज इनवैलिड आईडी। ठीक है, आपको समझ में आया होगा। ठीक है, इसमें मैंने क्या किया, इसमें मैंने इफ का यूज़ किया, इफ से मैंने पहले मैंने find यूज़ किया, find मुझे क्या कर रहा है, कोई ना कोई नंबर दे रहा है, और मैंने find मुझे कोई ना कोई नंबर निकाल के दे रहा है। मैंने इफ से चेक किया, अगर वो नंबर जीरो से बड़ा है तो मेरे को यही वैल्यू ए टू वाली मुझको वैल्यू प्रिंट करा के दिखा देगा। ठीक है, और इस पूरे को मैंने लुकअप वैल्यू ले लिया। ठीक है, बाकी Vlookup तो आपको यूज़ करना आता ही है, मैंने आपको समझा दिया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, thank you.